सब्सक्राइब कीजिए कुंडलनी जागरण को और प्रेस कीजिए वैल आइकन को जिससे की आपको में सके हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले नजाने कितने वर्षों से अपने देश में दिवादी का त्योहार मनाई जाता है लेकिन जब से सहा जोग सुरू हुआ है दिवाली की जो दीपावजी है वो शुरू हो गई दिवाली में जो दीप जलाय जाते थे वो थोड़ी देर में बुच्चाते है फिर अगले साथ दूसरे दीप खरीटे उसमें तेल डालकर उसमें बाती लगाकर दिवावजी मनाई जाते थे इस प्रकार हर साथ नए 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 दीप लाय जा जाते थे दीप की विशेष्टा ये मुक्ती थी कि पहले उसे पानी में डालके पूरी तरह से भीओ लिया जाता था फिर सुखा लिया जाता था जिससे दीप तेल पूरान पीली और काफी देर तक उजली लेकिन जब से सहजयोग शुरू हुआ है तब से हम लोग रुदय की दीवाली बना रहे हैं रुदय हमारा दीप है रुदय हमारा दीप है रुदय में बाती है शांत है और उसमें रेम का तेल डाल करके और हम लोग दीप जलाते हैं इस तेल को डालने से पहले इस रुदय में जो कुछ भी खराबिया है उसे हम पूरी तरह से साफ हो करके सजित कर लेते हैं ये प्रेम जब रुदय में स्थित हो जाता है तब उसको रुदय पूरी तरह से अपने अंदर शोशन नहीं कर लेता है जैसे पहले कोई आपको प्रेम देता है मा देती है प्रेम बाप देते है प्रेम और भी लोग आपको प्रेम देते हैं उस प्रेम को आप लोग अपने अंदर शोशन देते हैं जोग प्यार पती से मिला पती से मिला वो आपके रोम रोम में च्हा जाता है और वो अपने ही तक सीमित रहता है उसका प्रकाश और रोको नहीं में लिए अगर मा अपने बच्चे को प्यार करती है तो वो उस बच्चे तक और उस मा तक ही सीमित रहता है कभी-कभी उसके बड़े विपरित भी परिणाम निकलाते है कोई मा अपने बच्चे को जवरत से जादा प्यार करती है तो बच्चा कभी-कभी बुरा परताव करता है उसके वेभार में शुष्कता आ सकती है बिष्टता आ सकती है वो मा को अंकर सकता है उसका अप्मान कर सकता है या कोई बच्चा अपनी मा अप्रती बहुत जादा जागरुखो तो हो सकता है को उसकी मा उसके हावी हो जाए उसके सर पे सवार हो जाए इसी प्रकार एक पती-पत्नी में भी जो प्रेम होता है वो गर संतूलन से हट जाए लेंदेन में फर्क पर जाए तो उसके अन्य परित परिणाम होते हुए देखे जाए लेकिन स्वाज योग का जो प्रेम है वो रुदय के इस दीप में जब भर्तिया जाता है तो वो अपने तक्सीमित नहीं रहता है और जब दीप जल जाता है जब आत्मा की जोट खल जाती है तो वो इस सारे संसार के लिए अलुकित करने का मादा रहता है तो जाता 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 है तो एक समर्थ एक समर्थ ऐसा विशेश दीप बन जाता है कि कभी भी भी नहीं पुष्टागी और इस दीप से अन्य दीप जलते है और वो जो जलाय जाते है वे भी कभी नहीं पुष्टे ये कौन सी दातू का बनाया हुआ जीप है ऐसा जर कोई पूछे तो कहा जाएगा कि ऐसा तो कोई दातू है नहीं संसार में जो इस तरह की दीप बनाएं जो जलते रहे और दूसरों को भी आलोकित करते रहे और उसकर भी ननष्टों पुल्टे अमर हो के संसार में सारे संसार में तार रांगन बन के जमकते रहे हैं ऐसे अनेक दीप अकेले अकेले इस संसार में कहीं पर जैसे आपने देखा है बड़े बड़े संतसादू हो गए इस महाराष्ट दूमी में भी अनेक संतसादू हो गए अकेले अकेले कहीं बैठे हुए जर आखे दिरे डिमे दिमे जलते रहें लेकिन वह आज भी तारंगन बनके संसार पिछाया लेकिन वह अकेले दीप थे, दीपावली नहीं थी अकेले दीप थे, कभी-कभी एक दूसरे से मिल थे थे लेकिन आज हमारी दीपावली है, आप लोग सब वही दीप हैं जिनकी मैं वाख्या करही हूं, इनका मैं वर्णन करही हूं, वही सुन्दर दीप हैं जो की अलोकित हो गए और अलोकित होने के बाद दूसरे अनेग दीप जला रहे हैं एक तड दीप से हजारोओ जल रहे हैं यही एक तरीका है इस संसार का अन्दक का उसका अजियान सबड़ रष्ध हूं लेकिन देन एक बात लकना है कि हम जिस तल से जल रहे हैं, जिस निक ददा द च गजर रहे हैं, वह प्रेम है वह निर्वाज प्रेम वो निरपेक्षी प्रेम है, वो प्रेम किसी से चिपकता नहीं, वो कोई अभिलाशा नहीं रखता, वो कोई प्रतिक्रुती नहीं चाहता, वो अभिल इस दीप को जलाय रखता है, अत्यन तसुंदरता से, एसे दीप कांती आपके मुकराब विंदपे भी चाहता है, आपके आँख से ये दीप चमकते हैं, सहाज योगी के आखे आखे आपकर कभी देखे, तो हीरे जैसी चमकते हैं, ऐसे हीरे में अपनी ही जोत होती है, इसी प्रकार एक सहाज योगी के आखे अंदर अपनी ही एक दीप शीखा होती है, जो जिल मिल जिल मिल चमकती रहती है, ये सब काया पलत हो गया, एक पत्थर के रुदय में एक अनुठा सा दीप जल गया, एक मिट्टी के दीप जगे, एक बहुत ही अविनाशी अक्षर ऐसा एक दीप जल गया, जो कि छोटी-छोटी बात में रो पड़ता था, जो छोटी-छोटी सीहानी से ही ग्लानी प्राप्त होता था, वो आज जगे, एक बल्वान, तीपक बन गया है, जो कि किसी भी सुख या दुख के जपेडे से जबेड़ताद.